नमस्कार दोस्तो हादिक स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में तो आज मैं बनाऊंगी पोहा पोष्टिक भी है और हमारे देश में सबसे ज़्यादा खाये जाने वाली दीश में से एक है इसे बच्चे बड़े बहत पसंद करते हैं और इसे बनाना भी बहुत असान है तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को कैसे बनाते हैं उस्तों सबसे परले हम क्या करें हैं सब्चियों को छील लेंगे उसके बाद उसे धोकर कट कर लेंगे तो यहां पर में एक मीडियम साइज का प्याज कट कर लिए हूँ छे साथ हरी मीच आदर कैप सिकम कट कर लिए और आठ दस कड़ी पत्ता ले लिए हूँ और उसके बाद आलू एक मीडियम साइज का कट कर लिए हूँ क्यूप्स में और गाजर कट कर लिए हूँ और मटर ले ले लिए हूँ तो इसमें आप अपनी पसंद की और भी सबजे एट कर सकते हैं जैसे फूल को भी बंदा को प्रवी, बीम्स, टमाटर, है ना अब में अपर मीडियम साहला पुहा ले लेंगे न जादा मोटा नहीं जादा पत्ला इस तरह का होना चाहिए है ना मैं इस कटोडी से दो कटोडी पुहा ली हूँ तो पोह को अब क्या करेंगे दो लेंगे अच्छे से चन्नी में डाल कर पानी नीचे से सारा निकल जाए तरीके से और रख दे लिए और उसके बाद हम क्या करेंगे कराई में तेल गरम कर लेंगे और उसमें मुंभफली डालकर फ्राई करके निकाल लेंगे आप चाहे तो इसे रोष्ट करके भी डाल सकते हैं तो ये मुंभफली निकाल लेंगे अब हम क्या करेंगे उसी तेल में आप टेश्पूल सरसो डालेंगे और हडी मिर्च प्याज सब डाल देंगे इसमें और कड़ी पत्ता डाल कर अच्छी से चलाएं और ट्रांस्परेंट होने तक हल्का डाल होने तक इसे फ्राइब करें तो मिर्ची आप अपने कोड़ी कम य भाली दर्जाल उसके बाद हम क्या करेंगे कि इसमें कट किया हुआ अलू गाजर मुड़ा लिए इसे चला लेंगे और उसके बाद इस सब्सके अँछ टाल कर मिल और ऑफ जडिला लिए तक्टिश डाल कर कं य।्चिपम कर दोम अच्छवा तो को है में घ्टीट Zhou यं ए लें और हल्दी 1 टीस्पूल और सब्जी में भी हम होगी डाल देंगे सब्सक्राइब आपकी सब्सक्राइब यहारा पका जाय अलूब्यर जो है और अब इधर एक चंबच चीनी डालें हम कि वहां में जुरूर पड़ती है इसे श्वाद बहुत अच्छा आता है रिया कि मर चीनी सब हमारे मिल जाएगा तब तक देखिए पांच मिनिट हो चुका में लो फ्लेम पर हम इसे पका लिए अब हम क्या करेंगे इस स्टिज में कि कैप्सिकम कट किया हुआ डाल देंगे और इसे अच्छे से दो मिनट तर चला कर भूनेंगे ताकि कैप्सिकम का कच्चा पर निकाल जाए और कप्सिकम का स्वाद बर्व करार रहे हमारे पोहे में तो इधर अब हम धन्यापता कट कर लें बारे तो देखिए दो मिनट हो चुका इसे मिला लिए और देखिए हमारा अलू भी अच्छे से पक चुका है तो अब क्या करेंगे इसमें डाल देंगे थोड करकर डाल कर मिला ने तो बनाना बहुत असाल है यह अतल देखिए फ्री बाकित फूरे रजातेह की ब्लाइगे चबर बोलय जरए जट पर पूह आ पना लें मेने सब्जी का भी मेरा सकते है ठी व्या प्याज सब्सक्ताय को तो देखिए अब हम क्या करेंगे किसमें पानी का छीटा थोड़ा दाल देंगे ने क्वाटर कप पानी हम इसमें छीटा दे के पकाएंगे ताकि हमारा हल्दी नमक चीनी सारा चीज में मेल्ट हो जाए अच्छे से और फूल फ्लेम पर हम इसे दो मिनट तक चलाते हुए पका देखिए नमक का रस इसमें डाल देंगे निम्मू से इसका स्वाथ बहुत ही बढ़ी आता है तो फ्लेम को लोग बंद करके उसके बद निम्गू डाले उसके बाद इसमें धनिया पत्ता डाल देट सारा और उसके बाद भूना हुआ मूंपली है उसे डाल दे और इन सारी चीजियों को डाल कर आप इसे अच्छे से मिला ले तो मिलाने के बाद देखिए यह हमारा पुहा बन कर तयार है कितनी सुंदर लगी है कलर कितना सुंदर आया है तो मेरे इस तरीके से आप पुहा जरूर बनाए एक बार ट्राइक करें बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनती है तो यह हमारा मज़ेदाय लाजबा वहा खटी मीती चट पटी पोहा बन कर तयार है है तो आप एक बर इस रेसिप्र को जरूर ट्राइक करें और कॉमेंट्स में बताए कैसा बना है तो चलिए सर्व करते हैं हमसे तो यहां पर हम सर्विंग प्लेट में को निकाल लेंगे इसके बाद दन्या मन स counselors कर देंगे उसके बाद बारी कट कई वी प्याज उस प्र इस डाल देंगे ऊंच कर देंगे उसके बाद प्याज की और दिम्वोग का स्लैसेस लख देंगे को आपको पसंद हो थो खा सकते हैं यह क्या करेंगे उपर से मुंभली से बी गार्निस कर तिखे के एपसे आपको जड़ी ladder दिखा हूँ पसंद औते में कट fare खासकते हैं तो इस तरीके से girls somethinat के कुछली प्लियर तैयार है तो मिढ़्यों कितना आसन और आजए बनाना तो यदो आपको मेरे रेसिप मढ़ाने का तरीको भी पर अचाहिए लाइक का बटम दबाए और चैनल को सब्सक्राइब करें सेयर करें थेंक यू